एक बहुत प्रसिद्ध कहावत है कि जिस घर में सूर्य की किरणों का प्रवेश नहीं होता उस घर में डॉक्टर का या चिकित्सक का प्रवेश हो जाता है। इस कहावत के अलावा धूप सेकने के या सूर्य स्नान के और जो जो लाभ आपने सुने होंगे वह सभी नीलोत्तर किरणों अल्ट्रावायलेट रेस का ही परिणाम है। आने वाली वीडियोस में हम और विस्तार से चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से सूर्य से हमारे शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है, सूर्य की किरणें किस प्रकार से शरीर के अंदर पोषक तत्वों की वृद्धि करके शरीर को स्वास्थ्य प्रदान कराती है और जो भी लाभ सूर्य से हमें प्राप्त होते हैं उसमें से अधिकांश भाग जो श्रेय का है वह जाता है अल्ट्रावायलेट रेस को। सूर्य से जो किरणें हमें प्राप्त होती हैं उसमें से कुछ किरणें दृश्य होती हैं और कुछ किरणें अदृश्य होती हैं। जब सूर्य से किरणें हम तक पहुंचती हैं तो उनका रंग सफ़ेद होता है, वाइट या ट्रांसपेरेंट होता है, पारदर्शी होता है। परंतु जब उस किरणों को किसी मोती, रतन, त्रिपार्श्वी शीशे के अंदर से गुजारा जाता है तब वह सफ़ेद रंग या ट्रांसपेरेंट जो है उसका वह सात रंगों में विभाजित हो जाता है, जिस प्रकार से इंद्रधनुष में, रेनबो में। जब कभी आप देखेंगे कि सूर्य की किरणें किसी मोती के ऊपर, रतन के ऊपर, हीरे के ऊपर या किसी त्रिपार्श्वी कांच के टुकड़े के ऊपर पड़ रही है तो एक तरफ से उसके सात रंग या कई सारे रंग विभाजित होकर हम तक पहुंच जाते हैं। और कुछ किरणें होती हैं जो अदृश्य होती हैं, जिसे हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते, परंतु यंत्रों के माध्यम से पता लगता है क्या वह हैं। उन्हीं में से एक किरण है अल्ट्रावायलेट किरण, जो सूर्य से हमें प्राप्त होती है और इसी के अधिकांश औषधीय गुण भी हैं। पहले जानते हैं इसको सेवन करने के समय और विधि के संदर्भ में। सबसे पहली बात तो यह है कि यह इन किरणों को प्राप्त करना वर्तमान समय में अपने आप में ही एक बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि बहुत सारा प्रदूषण होने के कारण, पॉल्यूशन होने के कारण यह किरणें बहुत कम मात्रा में हम तक पहुंच पाती हैं। और दूसरा, इन किरणों को प्राप्त करने के लिए केवल सूर्य उदय के कुछ समय बाद तक ही प्राप्त किया जा सकता है, क्योंकि यह किरणें सूर्य उदय होने के कुछ समय बाद तक ही रहती हैं या धरती तक पहुंचती हैं। अब इसके बाद में सूर्य की किरणों से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए हमें शरीर के ऊपर कम से कम वस्त्र धारण करके बैठना होता है। जब हम धूप सेकते हैं तो अधिकांश लोगों को जब हम देखते हैं तो वह पूरे कपड़े पहनकर पूरे शरीर को ढक कर बैठते हैं। इससे केवल आपके शरीर को गर्मी प्राप्त होगी। सूर्य की किरणों से या अल्ट्रावायलेट रेज से जो शरीर को पोषक तत्व प्राप्त होने हैं वह नहीं हो पाएंगे, क्योंकि सूर्य की किरणें जब सीधी त्वचा के ऊपर पड़ती है, स्किन के ऊपर पड़ती है, तो वह खून के अंदर मिलकर शरीर में विटामिन डी का निर्माण करती हैं।
इसके बाद में विटामिन डी का निर्माण करने के साथ में यह हमारी त्वचा के लिए भी लाभप्रद है। सूर्य की किरणों के इसके अलावा जो लाभ हैं वह हैं लाल रक्त कण, उनको यह ऊर्जा प्रदान करती है, रेड ब्लड सेल्स को। इसके अलावा रोग प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है और अनेक रोगों से लड़ने का भी कार्य करती है, जिसकी चर्चा आगे वाली वीडियोस में और की जाएगी। अब मनुष्य के साथ में यह किरणें सभी के लिए लाभप्रद हैं, सभी जीव जंतुओं के लिए, पेड़ पौधों के लिए। पेड़ पौधों का पत्तों का जो हरा रंग होता है वह भी सूर्य से प्राप्त अल्ट्रावायलेट किरणों के कारण ही होता है। पेड़ पौधों की नसों में एक हरे रंग का रसायन बहता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं। इसे भी ऊर्जा सूर्य से ही प्राप्त होती है। यदि किसी पौधे को आप ऐसी जगह पे रख दें जहाँ पे बिल्कुल भी धूप उसको प्राप्त ना हो, तो कुछ ही दिनों के अंदर उसके सारे पत्ते हरे रंग से सफ़ेद या पीले पड़ने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि उसके हरे पड़ का जो कारण है क्लोरोफिल, उसको जो ऊर्जा प्राप्त होती है वह भी सूर्य से ही प्राप्त होती है। तो कहने का तात्पर्य, मनुष्य के साथ में सभी प्राणधारियों का जो जीवन का आधार है वह है सूर्य का प्रकाश। जीवित रहने के लिए सभी प्राणधारियों को सूर्य के प्रकाश की बहुत आवश्यकता होती है। अब अंत में इतना स्मरण रखें कि सर्वोत्तम स्वास्थ्य के लिए हर व्यक्ति को 15 मिनट से लेकर 30-35 मिनट तक प्रतिदिन धूप का सेवन करना ही चाहिए। अब अगली वीडियो में हम चर्चा करेंगे धूप स्नान या सूर्य स्नान से संबंधित कुछ आवश्यक बातों के संदर्भ में।